हेलो फ्रेंड्स वल्कम टू सूब्स नर्सिंग ट्यूटोरियल आज हम लोग यहाँ पर सैने की स्कूल रेवरी द्वारा स्टाफ नर्स की जो वाइकेंसी रिलीज की गई है उसके बारे में हम यहाँ पर पूरी डिटेल देखेंगे सबसे पहले यदि आप हमारे चैनल पर न देख लेते हैं यह नोटिफिकेशन जो है सैने की स्कूल रेवरी द्वारा रिलीज किया गया है स्टाफ नर्स की ज o press की सिस्टर की बैधिक्र नर्सिंग और पने नर्सिंग नर्सिंग snacks अपने किया है यहाँ फिर बेकी बैसे नर्सिंग आपका कंप्लीट है तो आप इसके लिए apply कर सकते हैं 5 year का experience मांगा गया है medical assistant rate से desirable qualification में यहाँ पर experience of working in any residential public school यदि आपके पास किसी भी residential public school का experience है तो आप इसके लिए apply कर सकते हैं desirable में रखा गया है और या फिर adequate knowledge of working in any government, semi-government and recognized private hospital का यदि आपके पास experience है तो भी आप इसके लिए apply कर सकते हैं यहाँ पर आप इसमें देख लीजिए level 4 के अंदर गत इसमें आपको salary मिलने वाली है 40-50,000 के बीच में इसमें आपकी salary रहेगी और जो उसमें age limit दी गई है वो दी गई है 18-50 साल फिर उसके बाद आप यहाँ पर देख लीजिए इसमें जो form apply करने के लिए क्या करना पड़ेगा आपको इसमें जो आप इसके website पर जाएंगे तो यहाँ से आपको जो हैं इसमें application form दिया गया उसे आप यहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा application form डाउनलोड करने के बाद आप उसे fill up करके उसके बाद आपके जो भी आपके documents हैं आपके mark sheets हैं उन्हें self-attested आपको करके आपका photograph यहाँ पर paste करके आपका जो भी telephone, mobile number है जो भी आपकी email ID है वो सब fill up करके और 30 rupees के stamp paper में आपको self address करके और फिर bank graph के द्वारा आपको 500 रुपे का bank graph बनवा के जो भी आपके इनके नाम पर बनवाएंगे principal जो है sanic school ravery के उनके नाम पर आपको bank graph बनवाना है 500 rupees का और यह सारे documents आपको जो है इस address पर send कर देना है sanic school ravery देना है जो यहाँ पर दिया गया है principal sanic school ravery sector 4 ravery haryana 123401 इस address पर आपको यह सब कुछ documents आपके fill up करके send कर देना है application form के साथ और फिर उसके बाद जो इसकी last date दी गई है वो रहेगी आपके 25 February 2021 25 February 2021 इसके पहले-पहले आपको यह सारे documents send कर देना है इसके लिए आपको किसी भी प्रकार का TADA पे नहीं किया जाएगा only eligible और shortlisted candidates जो रहेंगे उन्हें selection process के लिए बुलाया जाएगा और यदि आप इसका form भरने के लिए eligible हैं तो आप इसका form apply कर सकते हैं यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज हमारा वीडियो लाइक कर दीजिए अपने friends के साथ share कीजिए और यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए थैंक यू